Hello everyone, very very good morning. कैसे हैं आप सभी? मैं प्रियंका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपना सॉरी आपका अपने चैनल <laughs> desi chhori vlogs पर। आज जो ये वीडियो रहने वाला है, ये सूट का कलेक्शन रहने वाला है। सूटों का नया वीडियो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। और सूटों का वीडियो जो है काफ़ी टाइम के बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। उसका रीज़न ये है कि बीच में मेरी तबीयत थोड़ी सी ढीली चल रही थी, मेरा बिल्कुल मन नहीं था, कैमरा उठाने तक का मेरा मन नहीं हो रहा था। हाँ, व्हाट्सएप पे स्टेटस में डाल दिया करती थी जब भी मेरी तबीयत मुझे थोड़ा ठीक लगा करती, तो वहीं से जो है सूट निकलते जा रहे थे, जिसमें कि आप सब लोगों को पता ही है, आप में से जितने भी लोगों ने वहाँ पे आ, मुझे ऑर्डर दिया, जितने भी लोग वहाँ पे मुझसे जुड़े हुए हैं। अब मैं आपको ये बता देती हूँ, जितने भी नए लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनके लिए ये बातें जो है हर वीडियो में मैं बताती ही हूँ और आज भी इस वीडियो में भी क्लियर कर दूँगी कि जो भी लोग पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं और कोई भी वीडियो में दिखाया गया आगे जो भी सूट मैं दिखाऊंगी उनमें से जो भी सूट आप लेना चाहते हैं, कोई भी एक सिंगल सूट भी आप ले सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको उसका स्क्रीनशॉट लेना है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद जो मेरा ऊपर व्हाट्सअप नंबर दिया गया है वहाँ पर मेरे साथ आपको शेयर कर देना है। शेयर आपको तभी करना है जब आपके पास पेमेंट के लिए ऑनलाइन ऑप्शन हो, क्योंकि कैश ऑन डिलीवरी नहीं हो पाता है। Payment PhonePe, Google Pay, Paytm, bank transfer जैसे मर्जी चाहो आप कर सकते हो, लेकिन cash on delivery cash on delivery नहीं हो पाएगा। किसी भी सूट में आपको डिलीवरी चार्ज एक्स्ट्रा नहीं देना है। शिपिंग जो है आपका फ्री रहेगा, चाहे आप कहीं से भी ऑर्डर कर रहे हो। ऑर्डर जो है दोनों जगह का लिया जाएगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ शहर में ही डिलीवरी होती है। आप चाहे शहर में हो या गांव में हो, आपका सूट आपके घर तक पहुंचता ही पहुंचता है। क्योंकि पिछली बार जब मैंने वीडियो डाला था तो उसमें एक दो कमेंट ये भी थे कि प्रियंका सूट हमें कहीं जाके रिसीव करना पड़ता है या सूट फिर घर तक आता है। नहीं, सूट आपके घर तक ही पहुंचता है। तो चलिए फिर अब मैं वीडियो में आ, मतलब सूट दिखाना शुरू कर लेती हूँ। तो सबसे पहला सूट मैं आप लोगों के साथ जो शेयर करने जाऊँगी चाहूँगी, ये मैंने गर्मियों में भी दिखाया था और ये अब मैं आपको सर्दियों में भी दिखा रही हूँ, क्योंकि यही सूट मेरे पास गर्मियों में भी आया था। मतलब प्रिंट एकदम सेम था, फैब्रिक अलग है। वो गर्मी का फैब्रिक था, ये सर्दी का फैब्रिक है। ये इस तरीके का कुछ लाइनिंग वाला ये प्रिंट रहेगा, मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। ये जो है सूट इस तरीके का रहेगा। इसमें आपको बॉटम के लिए अलग नहीं दिया गया है, मतलब प्लेन कोई फैब्रिक नहीं है इसके साथ। पहले मैं आपको इसकी चौड़ाई दिखा देती हूँ। सूट की जो चौड़ाई है वो ये रहेगी, अरज अरज इतना रहने वाला है इसका। कट की अगर मैं बात करूँ तो ये आपको मिल जाएगा पूरा ऑल ओवर पाँच मीटर कट मिल रहा है ये आपको। ये इस पे पाँच मीटर लिखा हुआ है, हो सकता है कि ये पाँच मीटर से थोड़ा बहुत कम उतरे, मतलब कि पौने पाँच तक मैं गारंटी लेती हूँ इसकी। हाँ, पौने पाँच से ऊपर ही होगा।
पौने पाँच से नीचे नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। तो ये इस तरीके का आपको सूट मिल जाएगा ऑल ओवर, जैसा कि मैंने आपको बताया है। खोल के मैं इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि आप लोगों की संतुष्टि होना बहुत ज़रूरी है कि हाँ आपको ऑल ओवर सूट मिल रहा है या मैचिंग मिल रहा है। सिर्फ कहने पे आप मत जाइएगा, चीज़ आप बिल्कुल ध्यान से देखिए कि आपको कौन सा कलर चाहिए, कौन सा प्रिंट चाहिए, जो चीज़ आप लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट आपको उसी का भेजना है। तो ठीक है, ये आपका सूट हो गया है। और अब मैं आपको इसके साथ जो आपको शॉल मिल रहा है वो दिखा देती हूँ। शॉल आपको इसके साथ, पहले तो मैं शॉल की भी चौड़ाई दिखाऊंगी। शॉल की ये चौड़ाई रहेगी, ये ये ठीक है। शॉल भी जो है आपको इतने ही मतलब चौड़ा मिल रहा है, बिल्कुल जो शॉल वाली चौड़ाई होती है वही मिल रही है। और ये शॉल की प्रिंटिंग है, ये ये ठीक है। ये आपका सूट हो गया है, ये शॉल की प्रिंटिंग हो गई है।
टॉफी।
शॉल की जो चौड़ाई है वो मैं आपको दिखाई चुकी हूँ। ये रहेगी शॉल की प्रिंटिंग इस तरीके से, ऐसे, ठीक है। इसका जो कलर है वो फिरोजी रहेगा। बेस जो है इनका सेम है, ये कुछ ग्रे टाइप का कलर है, वो एकदम सेम है सारे ही सूटों का। बस ये जो फिरोजी कलर है इसकी जगह कलर चेंज हो जाएगा, वो मैं अभी आपको दिखा देती हूँ कि इसमें कौन कौन सा कलर आएगा। एक तो आपको इसमें ये मिल जाएगा येलो मस्टर्ड, फिरोजी की जगह बस ये लाइंस चेंज हो रही है, बाकी पूरा वैसे का वैसा ही है। तो आप जो भी कलर लेना चाहते हैं ना, आपको स्क्रीनशॉट उसी कलर का भेजना है। इसमें आपको एक और कलर भी मिल जाएगा, ये ग्रीन कलर। और ज़्यादा ऊंचा बोलने की आज मेरी थोड़ी हिम्मत नहीं थी, तो मुझे लगा कि चलो सूट दिखाना ज़्यादा ज़रूरी है, मैं थोड़ा कैमरा पास ही लगा लेती हूँ, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे मैसेज आ रहे थे कि प्रियंका आपने सूटों का काम बंद कर दिया है, क्या आप कर क्या रहे हो, आप वीडियो नहीं डाल रहे हो। तो अब जो है मैं आपको एक ऐसा डिज़ाइन दिखाने वाली हूँ जो कि आपको सिंगल कलर में ही मिलेगा। इसका सेकंड कलर मेरे पास से व्हाट्सअप से जा चुका है, जो कि था पिंक कलर। ये सेम वही पाँच मीटर रहेगा, अरस जो है उतना ही रहेगा। ये मैंने अभी डबल में पकड़ा हुआ है। ये कलर आपको मिल जाता है मस्टर्ड कलर, थोड़ा सा ज़्यादा डार्क आ रहा है पास से दिखाने पे। ये है इसका रियल कलर, ये जो अभी आया ना कैमरा में, जो अभी आया है बिल्कुल वो रियल कलर है। सेल्फ प्रिंट आप इसमें देख ही सकते हो, मस्टर्ड कलर का ही जो हुआ हुआ है, और उसके ऊपर ये फ्लावर प्रिंटिंग है। और हाँ, इतनी इस कपड़े की जिम्मेदारी है कि इसमें जो प्रिंटिंग जितनी भी दी गई है वो नहीं छूटेगी, प्रिंट जो है आपका ऐसे का ऐसा रहेगा। अब मैं आपको इसका शोल दिखा देती हूँ, क्योंकि खोल के दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें, ये भी आपको ऑल ओवर ही मिल रहा है। पाँच नहीं बोलूँगी, इस पर पाँच मीटर का टैग लगा हुआ है, लेकिन मैं पौने पाँच ही बोलूँगी, क्योंकि मैंने एक सूट नापा था तो उसमें इतना कमी थी, जो अपनी ये एक बिलांद होती है ना उतना कमी थी, तो मैं इसको पौने पाँच ही कह के आपको दूंगी, क्योंकि ज़्यादा कह के कम निकलता है तो फिर वो अच्छा नहीं लगता। हाँ, पौने पाँच कह के अगर उससे दो तीन इंच ऊपर निकलता है तो वो मज़े वाली बात होती है। तो यहाँ पे ये इसकी आपको शॉल मिल जाएगी। इसकी शॉल की प्रिंटिंग ये है, बीच में से इस तरीके का ये फ्लावर।
मैं भी बैठना चाहता हूँ।
कलर आपको मे भी समझ आ ही गया होगा कि किस तरीके का इसका कलर है। ये जो शॉल का कलर आ रहा है ना, सेम वही कलर है इसका। और ये ठीक है।
हेलो हेलो एवरीवन, क्या कर रहे हो? हाँ।
<laughs> निश्चय ने आपको डरा दिया। <laughs> ठीक है, इस तरीके से। तो इस सूट में जो है आपको सिंगल ही कलर मिल रहा है, इसमें आपको कोई भी इसके अलावा कलर ऑप्शन नहीं है मेरे पास। अब मैं आपको और सूट दिखा देती हूँ। पहले बीच में मैं आपको क्रेप सिल्क दिखाती हूँ, उसके बाद मैं आपको सर्दियों का दिखाऊंगी। कलर इसका ये रहेगा, ये गोल्डन कलर रहने वाला है इसका।
मोटू फ़ोन कहाँ है तेरा?
और पूरे सूट में आपको ऊपर से लेके नीचे तक ये मुकेश वर्क मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हो। गले पे आपको रेड कलर की राउंड नेक पे ये पाइपिंग मिल रही है और ये आपको मिल जाता है थ्रेड वर्क। ये एक फ्लावर उल्टा, एक फ्लावर सीधा, इस तरीके का। ये इस सूट की चौड़ाई रहने वाली है, क्योंकि ये पीस आपको मिल जाएगा सेमी स्टिच। हाँ, सेमी स्टिच होने के बावजूद भी इसमें आप डबल एक्सेल साइज तक का आराम से बना सकते हो। अब मैं आपको सूट दिखाती हूँ ये, और आप प्राइस के अकॉर्डिंग काम देखते जाइए कि सूट पे काम है कितना। ये पूरे सूट पे आपको इसी तरीके का काम मिलेगा, ऊपर से लेके और एकदम बॉर्डर तक। ये आपको इसका बॉर्डर मिल जाता है पाइपिंग के साथ। सूट की जो लेंथ है वो पूरी रहने वाली है, क्योंकि कुछ लोगों को कई बार ये डाउट हो जाता है कि प्राइस प्रियंका आपके इतने सही रहते हैं, कहीं सूट की लेंथ तो कम नहीं है, प्लीज़ आप सूट की लेंथ बता दीजिए। तो जिस भी सूट की लेंथ कोई मुझे पूछता है तो वो मैं नाप के भी बता देती हूँ, क्योंकि फिर वही बात है कि आपको सूट लेना है, आपको पैसे देने हैं, तो संतुष्टि आपकी बहुत ज़रूरी है। थ्री फोर्थ जो है आपको इसकी स्लीव्स मिल जाएंगी, ये रेड कलर की पाइपिंग के साथ, एकदम रियल कलर है ये जो सूट का अभी आप देख रहे हो। ये आपको इसकी क्रेप सिल्क में ही बॉटम मिल जाएगी, सेम कलर में है। और अब आप इसका दुपट्टा देखिए कि दुपट्टा भी आपको प्लेन नहीं दिया गया है। इतना हैवी सूट पे काम देने के बाद ये आपको फोर साइड बॉर्डर मिल जाएगा दुपट्टे पे, समोसा लेस और ये रेड कलर की जो रिबन लेस होती है वो। और ये आपको मिल जाएंगे जो सूट पे बूटियां है ना आपकी, सेम वही उसी साइज की आपको इस पे बूटियां मिल जाएंगी। ये पूरे दुपट्टे में आपको ये काम मिलेगा।
ताजमहल।
दुपट्टे की चौड़ाई आप देख ही सकते हो, एकदम मतलब दुपट्टे वाले साइज की है, स्टोल साइज की नहीं है। इसमें जो सेकंड कलर है आपको वो ये मिल जाएगा। सूट एकदम वैसे का वैसा है, बिल्कुल सेम टू सेम वही काम है, वही इस पे नेक है, वही इसका भी दुपट्टा है, वही रिबन लेस के साथ, समोसा लेस के साथ, लेकिन इसमें आपको कलर ये मिल जाएगा पिस्ता ग्रीन। ये हो गया आपका गोल्डन क्रीम और ये हो गया है पिस्ता ग्रीन। तो जो भी कलर आपको पसंद है स्क्रीनशॉट उसी कलर का भेजिए। अगर ग्रीन पसंद है तो आप ले लीजिए अभी स्क्रीनशॉट। अब मैं आपको एक जाम कॉटन में सूट दिखा देती हूँ जो कि रहेगा येलो कलर में। ये इसका रियल कलर है। आ, ये इसकी एम्ब्रॉयडरी दी गई है जो कि नेक पे आपको इतना हैवी काम मिल रहा है। ये पूरी एम्ब्रॉयडरी एम्ब्रॉयडरी करने के बाद सॉरी, और फिर उसके ऊपर आपको स्टोन पेस्टिंग का काम भी मिलेगा। नेक पे बीच में आपको पट्टी पे इस तरीके के ये तीन फैंसी बटन्स मिल जाएंगे। ये इतना हैवी जो है आपको इसका नेक मिल जाएगा ये, ठीक है। कलर तो आप देख ही सकते हो, कलर बड़ा प्यारा लग रहा है इस सूट का तो। और अब मैं आपको जो है इसका बॉर्डर दिखा देती हूँ। ये आपको सूट का बॉर्डर मिल जाएगा, नीचे एम्ब्रॉयडरी करके और फिर नीचे लेस लगी हुई है। और इस सूट में जो कढ़ाई है वो बीचों बीच दी गई है, मतलब अगर आप ट्रिपल एक्सल या किसी मतलब हैवी साइज का जो भी आप सूट बनाना चाहते हो इसमें आराम से निकल जाएगा, चाहे आपका साइज जो भी है, डबल एक्सल ट्रिपल एक्सल आराम से इसमें से बन जाएगा। अब मैं आपको इसकी स्लीव्स दिखा देती हूँ। स्लीव्स के लिए आपको ये एम्ब्रॉयडरी दी गई है, एक आपकी इधर से निकलेगी और एक आपकी इधर से निकलेगी। ये आपको स्लीव्स पे काम मिल जाएगा इस तरीके का, ठीक है। स्लीव्स भी आपकी जो है खूब हैवी बन के आएंगी ये। अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखा देती हूँ। सूट का जो फैब्रिक है वो जाम कॉटन है। साथ साथ जो है मैं आपको सारी चीज़ें बताती हुई चलती हूँ। और इसमें जो बॉटम है आपको वो भी जाम की ही मिल रही है। इसमें आपको कॉटन की बॉटम नहीं दी गई है, जाम कॉटन की बॉटम मिलेगी आपको इसमें। बॉटम का जो कलर है वो जो काई ग्रीन होता है ना, वो वाला कलर है, एकदम काई ग्रीन। येलो के साथ ग्रीन का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखा देती हूँ। दुपट्टे पे आपको ये वाली लेस जो है ये फोर साइड मिलेगी और ये जो भी आप ये जितनी भी भरी हुई जाल की कढ़ाई देख रहे हो ये आपको पूरे दुपट्टे पे मिल जाएगी। मैचिंग में रहने वाला है ये सूट। मैं आपको एक बार दुपट्टे की लंबाई दिखा देती हूँ। ये दुपट्टे की चौड़ाई की अगर मैं बात करूँ तो स्टोल साइज नहीं है, फुल हैवी दुपट्टा आपको मिल जाएगा ये। और फैब्रिक क्वालिटी सॉफ्ट है, क्योंकि कुछ लोगों का ये हो जाता है हैवी दुपट्टे में कि प्रियंका सर पे रुकेगा या नहीं रुकेगा, क्योंकि हम गांव में रहते हैं, हमें घूंघट करना पड़ता है। खूब आराम से ये सर पे रुक जाएगा, देखो <laughs> काफी आराम से रुक रहा है ये तो, बहुत ही मतलब सॉफ्ट फैब्रिक है ये, ठीक है।
ये आपका सूट हो गया है। ये दुपट्टा दुपट्टा भी काफ़ी हैवी है इस सूट का। बनने के बाद काफ़ी अच्छा लुक आएगा। ये ये तो बने बिना भी अच्छा लग रहा है। <laughs> इसका जो दूसरा कलर है ना, वो भी मुझे आपको खोल के ही दिखाना होगा, क्योंकि इसमें आ, मतलब कलर के साथ साथ फिर एम्ब्रॉयडरी भी चेंज हो रही थी, जो कैटलॉग वाले पीस होते हैं ना, ये उनमें से था। इसका जो सेकंड कलर रहेगा वो है ये ब्लू कलर। इसका कॉम्बिनेशन देखना आप, काफ़ी प्यारा दिया गया है। और ये इस तरीके का इसमें नेक रहेगा, जो कि पिछले सूट से अलग है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये कैटलॉग वाले पीस होते हैं, इनमें जैसे जैसे कलर चेंज होता है वैसे वैसे डिज़ाइनिंग भी चेंज होती है। अब इसका बॉर्डर मैं आपको दिखा देती हूँ। हाँ ठीक है, जाओ। है आपको इसमें बॉर्डर दिया गया है, जैसा नेक है वैसा ही आपको बॉर्डर मिल जाएगा। अब मैं आपको दिखा देती हूँ इसकी बाजू। तो इसमें आपको ये बाजू मिल रही है, ये, ठीक है, इस तरीके से वो ये दी गई है। एकदम सी ग्रीन कलर जो होता है ना, वो वाला कलर है ये। अब दिखाती हूँ आपको इसका दुपट्टा। तो दुपट्टे के लिए आपको वही सेम बॉर्डर दिया गया है चारों तरफ। हाँ, लेकिन इसमें दुपट्टे में अलग कढ़ाई है, उसमें थोड़ा अलग कढ़ाई थी। जैसे गले की कढ़ाई चेंज हुई है तो दुपट्टे की भी कढ़ाई चेंज हुई है। ये आपको इसमें जाल वर्क मिल जाएगा ये, ठीक है। तो आपको जोन सा भी कलर अच्छा लग रहा हो ना, ये कलर कुछ अलग ही है, ऐसा वीडियो में ना तो अभी तक मैंने दिखाया है। अब जो मैं आपको सूट दिखाने जा रही हूँ उसका कलर हो सकता है कैमरा में थोड़ा चेंज आए, इसीलिए मैं आपको पहले बता देती हूँ कि ये रहेगा काई ग्रीन कलर में सूट। हाँ, थोड़ा सा लाइट आ रहा है, देखो एकदम यहाँ पे ग्रीन लग रहा है, लेकिन ये जो बिल्कुल डार्क वाला ग्रीन होता है ना, वो वाला ग्रीन रहेगा। पूरे सूट पे आपको ये एम्ब्रॉयडरी, ये जो कांथा वर्क होता है ना, ये मिल जाएगा।
नीचे से।
ये जो आप जितना भी आप देख रहे हो, एम्ब्रॉयडरी नहीं बोलूँगी इसको, ये कांथा वर्क बोला जाता है, जो कि धागे की सिलाई से ही होता है। ये हाथ से भी किया जाता है और मशीन से भी किया जाता है। ये आपको इसमें नेक मिल जाएगा। नेक के लिए आपको बहुत ही मतलब अलग सा डिज़ाइन दिया गया है इसमें। सीधा पट्टी है, कोई बना बनाया नेक नहीं है, जैसे मर्जी शेप में आप इसका नेक रेडी करवा सकते हो। ये ट्रायंगल शेप के जो कुंदन है वो लगे हुए हैं सूट में, और साइड में जो आप ये देख रहे हो ये है जरी का काम, ठीक है। इस तरीके का आपको ये सूट मिल जाएगा। सूट की लेंथ जो है 45 से प्लस प्लस ही रहेगी। सूट का जो बॉर्डर है वो सिंपल दिया गया है, बस आपको यहाँ पे ये पाइपिंग मिल जाएगी मेहरून कलर की। सूट की जो बॉटम आएगी वो आपको ये मिल जाता है, कॉटन का बॉटम मिलेगा, जाम कॉटन का सूट मिल रहा है आपको।
मेहरून कलर का कॉटन का बॉटम। अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखा देती हूँ। इसका जो मतलब दुपट्टा है वो काफ़ी हैवी नहीं है, लेकिन हाँ फैंसी दुपट्टा है, बनारसी दुपट्टा है ये। इसके साथ आपको ये दुपट्टा मिल जाता है। फोर साइड आपको इसमें लटकन मिलेंगी ये वाली टेसल्स के साथ, और ये इस तरीके की बनारसी बॉर्डर, और ये मिल जाएगा आपको दुपट्टा। इसका तो दुपट्टा ही ऐसा है कि मतलब एक बार ले लिया ना तो आपके कई सूटों पे चल जाएगा। किसी भी प्लेन सूट के साथ अगर आप इसको आ, मतलब लेना चाहो तो ले सकते हो, काफ़ी प्यारा लगेगा ये दुपट्टा प्लेन सूट के साथ। इसका जो सेकंड कलर है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इसमें सेकंड कलर में आपको मिल जाता है ये, मैं यहीं पे आपको लगा के दिखा देती हूँ, देखो, क्योंकि इसका बॉटम और दुपट्टा एकदम सेम है, बस कलर चेंज हो रहा है सूट का, येलो कलर हो जा रहा है। अगर आप येलो लेना चाहते हैं तो येलो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आप ये ग्रीन डार्क लेना चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं आपको पश्मीना सूट दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको कैटलॉग की जो फोटो आई है साथ में वो दिखा देती हूँ। इस तरीके का ये सूट रहेगा, क्योंकि मैं बैठ के वीडियो बना रही हूँ तो पूरा आपको एकदम से खड़े होके नहीं दिखा पाऊंगी। आपका जो लुक है वो मतलब जैसे भी मर्जी चाहो आप वो तो सूट को बनवा सकते हो, वो टोटली आप पे डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ यहाँ काम दिया गया है जो कि आप फोटो में देख सकते हो। नेक मिल जाएगा आपको इसमें, इसका ये बॉर्डर भी मिल जाएगा साथ में, और जो पाउचों पे अगर आप लगवाना चाहते हो तो नीचे के लिए बॉर्डर मिल जाएगा, और साथ में आपको सेम यही स्टॉल मिल जाएगा, ठीक है। और स्लीव्स के लिए भी दिया गया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ। और इस वाले साइड में आप देख सकते हो कि बैक के लिए भी बॉर्डर दिया गया है, खूब हैवी। अगर ब्रांड की मैं बात करूँ तो ये रहने वाला है शहनाज ब्रांड का सूट। अब मैं आपको इसका कलर दिखाना चाहती हूँ कि कौन कौन से कलर इसमें सूट में है मेरे पास। तो इस सूट में जो है सबसे पहला कलर आपको ये मिल जाता है, डार्क एकदम नेवी ब्लू कलर जो होता है वो। नेक आपको ये मिलेगा इसका, पान शेप में इसकी ये मतलब नेक बना बनाया मिल रहा है आपको, शेप दी गई है, सॉरी बना बनाया नहीं। और ये आपको यहाँ पे इसका नेक मिल जाता है ये, ठीक है। ये आपको इसके नेक पे काम मिलेगा इस तरीके से, एकदम एम्ब्रॉयडरी जैसा फील आ रहा है, लेकिन ये एम्ब्रॉयडरी नहीं है, ये पश्मीना ही सूट है पूरा। और पश्मीना सूट में आपको पता ही है जो वो वाली प्रिंटिंग होती है ना, ये ये वाला काम इस सूट में दिया गया है, जो कश्मीरी सूट में, कश्मीरी शॉल में अक्सर आता है वो। ये मिल जाएगा आपको इसका बॉर्डर। फ्रंट दिखा रही हूँ अभी मैं आपको सूट का, और पूरे सूट में आपको ये वाली जो छोटी छोटी बूटियां हैं बीच में वो भी दी गई हैं। ये सूट का बॉर्डर हो गया है। ये जो लाइन आप देख रहे हो ना, ये यहाँ से आपका फ्रंट पार्ट कट हो जाएगा। अब शुरू हो जाता है बैक पार्ट। तो ये आपको इसकी बैक मिल जाएगी। बैक के लिए आपको साथ में ये बॉर्डर दिया गया है, जैसा कि फ्रंट में दिया गया है, बिल्कुल सेम वही।
अब यहाँ से आपकी कट हो जाएगी, ये वाली जो लाइन दी गई है, यहाँ से आपका शुरू हो जाता है ये स्लीव्स के लिए जो फैब्रिक है वो। स्लीव्स के लिए ये बॉर्डर दिया गया है और ये पूरा फैब्रिक मिल रहा है आपको बाजुओं के लिए। पूरा लंबा चौड़ा कपड़ा मिल रहा है, आप इसमें से पूरी बाजू बनवाइए, हाफ बनवाइए, पोनी बनवाइए, मतलब जैसी भी मर्जी चाहो आप इसमें से आराम से बन जाएगी, क्योंकि फैब्रिक पूरा दिया गया है। ठीक है, ये बॉर्डर स्लीव्स पे आएगा। यहाँ से ये कट होने के बाद शुरू हो जाता है आपका स्टोल, जो कि ये रहेगा। ये स्टोल पे बॉर्डर मिलेगा आपको, ये बीच में से स्टोल आपको प्लेन मिल रहा है और दूसरी साइड भी आपको फिर यही वाला बॉर्डर मिल जाएगा। अब यहाँ से ये लाइन जो दी गई है, यहाँ से सूट कट होने के बाद आप स्टोल कट होने के बाद ये आपको मिल जाएगा पाउचों के लिए। चाहे आप पैंट बनवाओ, प्लाजो बनवाओ या फिर सलवार बनवाओ, ये दोनों आपके पाउचों के लिए दिया गया है। और ये मिल जाता है आपको बॉटम का फैब्रिक, जो कि है तीन मीटर। बॉटम भी पश्मीना में ही रहेगी, पूरा इकट्ठा ये फैब्रिक है। ये फिर से एक बार दिखाना चाहूंगी, ये पाउचों के लिए। फिर यहाँ से ये जो लाइन दी गई है, निशान बनाया गया है, ये आपको मिल जाएगा आपका स्टोल ये। फिर यहाँ से कट होने के बाद ये दिया गया है आपका स्लीव्स का फैब्रिक, ये आपका बैक का बॉर्डर हो जाएगा सूट में, और ये हो जाएगा आपका फ्रंट। ठीक है, अब मैं आपको दिखा देती हूँ इसका सेकंड कलर। सूट एकदम वैसे का वैसा ही, मतलब जैसा सेम पीछे है बिल्कुल वही रहेगा, बस कलर चेंज हो जाएगा। इसमें आपको ये कलर मिलेगा, ये ठीक है, वही बॉर्डर वाली स्टोल मिलेगी, सारी चीजें वही होगी। सूट दिखा दिया मैंने आपको ये। तो इसमें से आप जो भी सूट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट उसी का भेजना। इसमें आपको दो ही कलर मिलेंगे। अब जो है मैं आपको इससे एक और थोड़ी सी हैवी वैरायटी और दिखा देती हूँ। फैब्रिक दोनों का सेम है, ये भी पश्मीना था, वो भी पश्मीना रहेगा, लेकिन आप देखने के बाद खुद ही समझ जाओगे कि उसमें जो पैसे हैं वो किस चीज़ के बढ़ाए गए हैं। सूट में जो कलर मिल रहा है आपको वो मिल जाता है रेड कलर, ये रेड कलर, ठीक है। ये इसमें आपको नेक मिलेगा, वही काम है एकदम सेम बिल्कुल, ठीक है। पश्मीना इसका फैब्रिक रहेगा। अब मैं आपको दिखा देती हूँ इसका बॉर्डर, ये आपको इसका बॉर्डर मिलेगा।
इस तरीके का आपका ये सूट यहाँ से, और नीचे मैंने आपको बॉर्डर दिखाई दिया है। फिर ऐसे ही इस सूट में भी आपको ये कट के निशान दिए गए होंगे कि यहाँ तक आपका फ्रंट पार्ट आता है। फिर यहाँ से ये शुरू हो जाती है आपकी बैक। बैक के लिए आपको मिल जाता है ये, जो कि आपके बैक में आने वाला है नेक के नीचे ये। फिर दे रखा है आपको बैक के लिए बॉर्डर ये। लेंथ तो आप देख ही पा रहे होगे कि कितना लंबा चौड़ा ये सूट रहने वाला है ये, ठीक है। ये बॉर्डर आपको मिल जाता है बैक में लगवाने के लिए, मतलब हटा के नहीं लगेगा, इस यहीं पे सीधा का सीधा आपकी लेंथ निकल जाएगी। फिर उसके नीचे आप फिर देख पा रहे होगे कि यहाँ पे आपको ये कट दिया गया है, तो ये मिल जाता है आपको स्लीव्स के लिए। ये कितना फैब्रिक दिया गया है वो आप खुद ही देख सकते हो, कितना सारा फैब्रिक आप फैब्रिक इसमें आपको स्लीव्स के लिए भी खूब लंबा चौड़ा कपड़ा दिया गया है। चाहे किसी भी साइज के अगर आप हैं तो इसमें से आपका सूट आराम से बनेगा ही बनेगा, बाजू में कोई जोड़ नहीं आएगा इस सूट की। फिर यहाँ पे ये आपको निशान दिया गया है, ये जो बॉर्डर है ये आपको मिल जाएगा आपके पाउचों के लिए, चाहे पैंट में लगवाओ या सलवार में लगवाओ ये, ठीक है। पूरा फैब्रिक दिया गया है, काफी मतलब तीन मीटर के लगभग ये है ही है। ये भी आपको दिया गया है इस साइड में पाउचा, मतलब कि आप उस साइड से भी निकाल सकते हो, इस साइड से भी निकाल सकते हो ये, क्योंकि मेरे ख्याल से तो एक साइड का ही दोनों पाउचों में इनफ होगा, लेकिन आप ऐसा भी कर सकते हो, मतलब दोनों पट्टियां उतार ली और फिर कुछ डिजाइनिंग ऐसा डलवा सकते हो अपनी सलवार में। यहाँ से आपका ये कट हो जाएगा। और अब मैं आपको दिखाती हूँ इसका शॉल, ये यह मिल जाएगा आपको इसका शॉल, जो कि इस तरीके का रहेगा, ठीक है। पूरा शॉल आप देख ही सकते हो यहाँ पे। ये आपको मतलब ये शॉल शॉल मेरे हिसाब से अगर आप मार्केट में लेने चले जाओगे, मैं पीछे से आपको दिखाती हूँ ये किस टाइप वाला शॉल है। ये एकदम कश्मीरी शॉल है। ये शॉल भी आपको पश्मीना मिल रहा है। अगर आप मतलब शॉल ये स्टोल स्टोल ही मार्केट में लेने चले जाओ तो अगर मैं अपने मार्केट के अकॉर्डिंग बताऊँ, यहाँ की लोकल मार्केट में, तो ये शॉल आपको 700 से 800 के बीच का पड़ेगा ही पड़ेगा। और ये आप सोचिए कि आपको पश्मीना सूट के साथ एकदम फ्री मिल रहा है। ये
चलो
कलर भी बहुत ही प्यारा है।
चलो
अगर आपकी नई नई भी शादी हुई है ना और आप मेरी तरह मतलब ये सोचते हो कि नहीं यार गर्म सूट में वो डिजाइनिंग नहीं आते जो कॉटन के सूट में आते हैं या गर्मियों के हैवी सूट में आते हैं, तो भी मतलब उस सोच को ये अलग कर देगा, क्योंकि एक तो कलर रेड हो गया और ऊपर से खूबसूरत भी बहुत लगेगा। आप शॉल देख ही रहे होगे कैसा मतलब प्यारा लग रहा है। और ये अलग से बॉर्डर है इसमें, जैसा बॉर्डर सूट में है ना पूरे में, बाजुओं के लिए पाउचों के लिए वही वाला बॉर्डर दिया गया है। और आज तो मैं बिल्कुल ऐसे फ्री होके सूट दिखा रही हूँ, जैसे तो मैं पूरा व्लॉग ही बना रही हूँ, आराम से बातें करे जा रही हूँ आप लोगों से।
चलो
ठीक है? तो आज की इस वीडियो को मैं यहीं से एंड कर दूंगी और अब मैं मिलूंगी आपसे कल अपनी नेक्स्ट नई अच्छी सी वीडियो के साथ और व्लॉग भी जल्दी ही आएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, इस वजह से नहीं आ रहे थे, लेकिन अब जो है व्लॉग आएगा। अब <laughs> यहीं से एंड कर देती हूँ, पहले भी बोल चुकी हूँ। तो चलिए फिर bye bye, take care, thank you so much, thanks for watching me.